So welcome to Illustrious Academy और आज का ये जो हमारा ऑडियो रहेगा वो डेडिकेटेड रहेगा इसरो के मोस्ट इंपॉर्टेंट सैटेलाइट्स के ऊपर जो खासकर आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं एग्जाम्स उन पर ये ऑडियो रहेगा और I mean video रहेगा। And then let's just start. मैं यहाँ पर उन्हीं क्वेश्चनों को लूँगा जो अभी हाल फिलहाल में रेलवेज़ में पूछे गए हैं और उन्हीं क्वेश्चन पे बेस्ड हम फर्दर अपनी जो इन्फॉर्मेशन है उनको ले लेंगे। आप जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आप उसके नोट्स बना सकते हैं। तो मैं पहला क्वेश्चन यहाँ पर ले रहा हूँ, जैसे मुझे अपनी स्क्रीन पर अपने नोट्स पर पहला क्वेश्चन दिखाई दे रहा है एप्पल। एप्पल क्या है? तो जो कि हमारा पहला कम्युनिकेशन सैटेलाइट है उसके लिए ये यूज़ हुआ है वर्ड, पहला कम्युनिकेशन सैटेलाइट। तो जानने की कोशिश करते हैं कम्युनिकेशन सैटेलाइट क्या होती है, कैसे काम करती है, पूरा डिटेल फर्दर। तो एप्पल के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन लेने की कोशिश करते हैं सबसे पहले। तो जैसे कि आप लोग स्क्रीन पर डायरेक्टली इस समय पर देख पा रहे होंगे, इंडिया का पहला कम्युनिकेशन सैटेलाइट है एप्पल, ठीक है। और ये कब लॉन्च किया गया था? तो बहुत सिंपल सा इसका आंसर है। तो जो एप्पल है वो बेसिकली स्टार्ट किया गया था एरियन फाइव रॉकेट लॉन्च से, और एरियन वन इसका रॉकेट लॉन्चर था एरियन वन, और इसको फ्रेंच गुयाना से लॉन्च किया गया था। भारत में उस समय तक कोई भी लॉन्चिंग व्हीकल डेवलप्ड नहीं हुआ था, ठीक है। तो भारत के अंदर रोहिणी सीरीज को भारत के ही लॉन्च व्हीकलों से स्टार्ट किया गया था देना, मतलब कि स्टार्ट किया गया था भारत के लॉन्च व्हीकल से। वो उसके लिए जो डेडिकेटेड वीडियो है वो यही रहेगा, इसी में फर्दर क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। तो एप्पल को 19 ऑफ the जून यानी कि जून 19 तारीख, ये तारीख आप लोग लिख सकते हैं एप्पल क्वेश्चन के आगे, ठीक है ना। आप डेडिकेटेड क्वेश्चन बनाते जाइए, साठ सात पचास साठ क्वेश्चन जितने भी रहेंगे, अगर वो पार्ट्स में रहेंगे तो पार्ट्स में बनेंगे, अगर जैसे भी रहेंगे। 19 जून 1981, 19 जून 1981 को एप्पल को लॉन्च किया गया था फ्रेंच गुयाना से। फ्रेंच गुयाना जो कि फ्रेंच का दक्षिणी अमेरिका में, एक लैटिन अमेरिका, दक्षिण अमेरिका में फ्रेंच गुयाना पड़ता है, वहां से इसको लॉन्च किया गया था बेसिकली, ठीक है। एरियन वन, एरियन वन नाम से रॉकेट लॉन्चर से, ठीक है। तो 1981 में किया गया था, तो अब इक्कीस है यानी कि 30 साल यहाँ से हो चुके हैं, ठीक है। और बेसिकली ये कैसा दिखता है और क्या करता है इसके बारे में भी थोड़ा और बात कर लेते हैं आगे फर्दर, ठीक है ना। तो ठीक है, थोड़ा तेज करते हैं। और ये बेसिकली मार्क है ना इंपॉर्टेंट माइलस्टोन ऑन, इसने जो मार्क किया यानी कि इसने एक मार्क लगाया, बेसिकली इस चिन्हित किया भारत को इंपॉर्टेंट माइलस्टोन के तौर पे, इसको हम नींव का पत्थर मानेंगे भारत के स्पेस प्रोग्राम का। बिल्कुल सही बात है, एक संचार उपग्रह है ये। और संचार उपग्रह कहाँ पर रखे जाते हैं? संचार उपग्रह कम्युनिकेशन सैटेलाइट जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट पे रखे जाते हैं। इसके बारे में भी बात करेंगे। Space programme, Apple was design and built as the sandwich passenger carrying Meteosat. तो एक ये डिजाइन किया गया था एज ए सैंडविच पैसेंजर, मतलब कि बेसिकली क्या था कि इसको ये बहुत छोटा सा एक एक सैटेलाइट है, मैं इसको दिखाऊँगा ज़रूर आपको। और इसके अंदर एक उल्का पिंड यानी कि मेटियोसेट जो टॉप पर होता है ना, जो भी सैटेलाइट के टॉप पर एक उल्का पिंड जिसके दिखने के जितना स्पेस था, ठीक है। और इसको फिर उसके बाद फर्दर जिस भी टेक्नोलॉजी से डिसाइड बनाया गया था, वो कैप्सूल एरियन टेक्नोलॉजी थी जिसको इससे बनाया गया था। फर्दर इसको थोड़ा देख लेंगे इसके बारे में, है ना। और इसको it was boosted into, अब यहाँ मैं इसको पेन चेंज कर लेता हूँ और यहाँ पर हम देख पाएँगे it was boosted into geosynchronous orbit. अब दिक्कत हुई कि जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट आखिरकार होती क्या है, तो लेट जस्ट मूव ऑन कि क्या होती है जियो सिंक्रोनस। सो सिंपली ऑर्बिट के कुछ टाइप्स होते हैं, ठीक है। ऑर्बिट जो होती है बेसिकली किसी भी एक, किसी भी एक जो पिंड होता है, कोई भी एक, जैसे अर्थ है, अर्थ के चारों तरफ अगर कोई भी, कोई भी पिंड अगर चक्कर लगा रहा है तो ऑब्वियस सी बात है वो किसी एक निर्धारित ऑर्बिट के ऊपर चारों चक्कर लगा रहा होगा। तो ऑर्बिट के तीन टाइप होते हैं जिस पर सैटेलाइट्स रिवॉल्व करती हैं, ठीक है ना। तो जैसे मैं यहाँ पर देख लेता हूँ, दिखा देता हूँ जनरली यहाँ पर देखो, एक होता है हाई अर्थ ऑर्बिट, ठीक है, एक होता है medium earth orbit and then एक होता है हमारा सिंपली लो अर्थ ऑर्बिट, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर मैं इस ले लेता हूँ हाई अर्थ ऑर्बिट की शुरुआत पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की दूरी के दसवें हिस्से से होती है। यानी कि अगर मैं बात करूँ कि पृथ्वी और चंद्रमा की दूरी होती कितनी है, तो वो होती है, यहाँ पर आप देख पाएँगे, थोड़ा सा देख लेते हैं इसको अच्छे से, थोड़ा जूम करके देख लेते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप जैसे देख पा रहे होंगे कि ये रहा पृथ्वी और ये रहा चंद्रमा। चंद्रमा इसके बीच की जो दूरी है वो तीन लाख चौरासी हजार है। अगर दसवां भाग निकालूँगा तो लगभग तीन दसवां भाग अगर मैं दसवें हिस्से से होगी तो लगभग मान के चलिए इसकी जो होती है लगभग कितनी मानी जाती है, अड़तीस हजार के आसपास मान लीजिए, दसवें हिस्से से भागा देने पर अड़तीस हजार के आसपास। तो बिल्कुल सही बात है, हाई अर्थ ऑर्बिट जो जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट है वो रखी जाती है अड़तीस हजार किलोमीटर की दूरी पर, ठीक है, अड़तीस हजार की। अगर मैं इसको समझने के लिए नीले पेन से बना दूँ तो ये हो सकती है हमारी हाई अर्थ ऑर्बिट। अगर तो ये कितना दूर हो जाएगी, कोई, कोई अगर यहाँ पर से, यानी कि जो एप्पल रखा गया था, जो संचार नेविगेशन थे वो यहाँ रखे जाते थे, इसी को हम बोलते हैं जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट। यहीं पर वो घूमते रहते हैं, ठीक है। और इनको छोड़ा कहाँ से जाता है, पृथ्वी की विषुवत रेखा से इन सैटेलाइट्स को घूमते हुए छोड़ा जाता है, क्योंकि पृथ्वी की सैटेलाइट में आप देखिएगा जब पृथ्वी सबसे उसका जो बड़ा सर्कल होता है वो विषुवत रेखा होती है, और इसको घूमते हुए विषुवत रेखा में कोई चीज जब घूमेगी तो बहुत तेजी से उसको पृथ्वी के घूर्णन का बल मिलेगा और उसको बाहर जाने में सफलता मिल जाएगी, आसानी से बहुत सपोर्ट मिलेगा पृथ्वी की तरफ से। इसलिए एप्पल को भी छोड़ा गया था, जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट से छोड़ा गया था यहाँ पर। अब इससे हम समझ गए हैं इतना, एप्पल को यहाँ से छोड़ा गया था। इसके अलावा भी कोई और सैटेलाइट होती है जो कहाँ कहाँ छोड़ी जाती है, ठीक है। इसके अलावा भी देखो जो हमारी और भी ऑर्बिट होती है, जैसे कि हमने पहली ऑर्बिट पढ़ी आपकी जियो, जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट, यानी कि सिंक्रोनस वर्ड का मतलब होता है कि इसमें जो ऑर्बिट, ये जो, ये जो घूमती है, यहाँ पर जो सैटेलाइट घूमती है, यानी कि एप्पल जो सैटेलाइट घूमी होगी, है ना, एरियन पैसेंजर, उसका नाम में ही है एरियन पैसेंजर पेलोड, है ना। पेलोड जो है हमारा उसके नाम में लिखा हुआ है, तो उसका फुल फॉर्म आपसे पूछ सकता है। तो ये तो ये तो हो गई अड़तीस हजार किलोमीटर दूर। एक हो जाती है दो हजार से पैंतीस हजार सात सौ। वैसे एग्जैक्टली आप बोलेंगे तो पैंतीस हजार सात सौ अस्सी आपको याद रखना पड़ेगा, याद रखना पड़ेगा पैंतीस हजार सात सौ अस्सी। तो मोटा मोटी याद रखेंगे तो छत्तीस हजार याद कर लेना, ठीक है। लगभग लगभग दसवां ही हिस्सा है जितनी दूरी है पृथ्वी की चंद्रमा से। यहां पर पृथ्वी की चंद्रमा से दूरी है तीन लाख चौरासी हजार किलोमीटर, तो उसका दसवां हिस्सा है छत्तीस हजार किलोमीटर। क्या एग्जैक्टली छत्तीस हजार होता है? नहीं, पैंतीस हजार सात सौ अस्सी। अगर एग्जैक्टली एग्जैक्टली तो पैंतीस हजार सात सौ अस्सी याद करने के लिए आपको मिल जाएगा, याद करना पड़ेगा आपको। पैंतीस हजार सात सौ अस्सी में जियो सिंक्रोनस होता है, पैंतीस हजार सात सौ अस्सी किलोमीटर दूरी पर एक त्रिज्या है वो वहां पर होती है, ठीक है। उसके बाद दो हजार से पैंतीस हजार के बीच में ये वाला जो भी इलाका दिख रहा होगा आपको, मैं इसको हरे हरे से बना देता हूं, इसके इधर वाला जितना इलाका आपको दिखाई दे रहा है दो हजार से स्टार्ट और इसके इधर ये कहलाएगा मिडिल अर्थ ऑर्बिट, दो हजार से ऊपर और पैंतीस हजार सात सौ अस्सी के नीचे मिडिल अर्थ ऑर्बिट। यहां पर क्या होता है? यहां पर होता है हमारा, हमारा यहां पर कौन होता है हमारा, यहां पर हमारा सिंपली होता है कौन? Navigation satellite. अब ये क्या होती है बवाल चीज? तो भैया जो आपका जीपीएस होता है, गूगल वगैरह, और भारत का आईआरएनएसएस, ये सब नाविक, ये सब इसी के इसी के बीच में होता है, ठीक है ना। तो यहां पर हो जाएगा। Then उसके बाद से फर्दर हम मूव करते हैं आपका लोअर अर्थ ऑर्बिट। तो तीन अर्थ ऑर्बिट पढ़ने के बाद तीसरे अर्थ में पहुंचे लोअर अर्थ ऑर्बिट, जो होता है एक सौ अस्सी किलोमीटर मात्र से लेकर के दो हज़ार के बीच में, ठीक है। यानी कि अगर मैं, अगर मैं बोलूं कि कहां होगा तो इसके बीच में हो जाएगा, यहां पर। इसके बाद एक सीमा तय हो गई है, ये मिडिल अर्थ ऑर्बिट, इसके, इसके इधर जो है हमारा ये हो जाएगा मिडिल अर्थ ऑर्बिट यहां तक का। Then उसके ऊपर आपका इसकी जो यहां पर से जो हो जाएगा तीसरा वाला, वो कौन हो जाएगा हमारा, वो हो जाएगा हमारा इससे इधर, यानी कि यहां से, यहां से स्टार्ट हो जाएगा, इससे इधर कौन हो जाएगा हमारा हाई जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट, ठीक है। उसके बाद ये आपको दिख रहा होगा इधर, ये चंद्रमा का, ये चंद्रमा इस जगह पर ऑर्बिट कर रहा है, ठीक है ना, यानी कि घूम रहा है एक कक्षा में, ठीक है। तो इतना चीजें समझ में आ गई। तो यानी कि जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में होते हैं संचार उपग्रह, और एप्पल हमारा भारत का पहला संचार उपग्रह था, लेकिन भारत से नहीं छोड़ा गया था, छोड़ा गया था फ्रेंच गुयाना से, नाम रखेंगे याद इसका, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद फर्दर आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको थोड़े बता देता हूं कि पृथ्वी की सतह से लगभग छत्तीस हजार किलोमीटर दूर एक संचार उपग्रह को पृथ्वी की परिक्रमा पूरे करने के लिए तेईस घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड लगते हैं, ठीक है। यानी कि जो हमारा जो मतलब किसी एक पिंड की बात करोगे तो वो उसको कितने घंटे लगते हैं, तेईस घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड लगते हैं। याद रख लेना ये बात को, इंपॉर्टेंट है। पृथ्वी की सतह से लगभग छत्तीस हजार किलोमीटर दूर किसी संचार उपग्रह को पृथ्वी की परिक्रमा पूरी करने में तेईस घंटे छप्पन मिनट चार सेकंड लगते हैं, ठीक है ना। और बाकी बस इसके बाद आप लोगों की जानकारी के लिए एक और चीज मैं बता दूं कि जैसे आपके सामने मान लीजिए समझने के लिए कि ये पृथ्वी है, ठीक है, ये इसकी कौन सी रेखा हो जाएगी यहाँ पर बताओ, ये हो जाएगी, ये ब्लैक वाली रेखा हो जाएगी जियो सिंक्रोनस रेखा। अब मैं कह दूं कि यार इसी रेखा के, इसी रेखा के जैसी एक और रेखा, मतलब इसी को, इसी के पीछे एक ऐसी रेखा है, इसी के पीछे एक ऐसी रेखा है, समझ रहे हो बात को, कहने का मतलब है ना, इससे अगर मेरे को एंगल बनाना होगा तो जीरो डिग्री का एंगल बनेगा। तो जो जियो, वो जियो सिंक्रोनस लाइन होती है ना, कहने का मतलब है जिस रेखा में, जैसे ऐसे समझो इस बात को कि जैसे ये रेखा जैसे है ना, इसी की जस्ट ऐसे पीछे एक रेखा, मतलब इसके साथ अगर आप एंगल देखोगे तो जीरो डिग्री का बनेगा। समझ में आ रहा है? जैसे अगर इसकी जगह पर अगर ये रेखा ऐसे ना होती, ये ऐसे होती, अब ये तो हमारी ऐसे है, जबकि ऐसे है ना ये, जबकि अगर जियो सिंक्रोनस इस तरीके से रिवॉल्व कर रहा होता तो ये कुछ ना कुछ कोण बनाता। अब कोण कैसे पता लगता है? जैसे ये इस जगह पे घूम रहा है और ये ऐसे घूम रहा है, तो एक ये एंगल तो बन ही रहा है इनके बीच में, वो नहीं बनेगा। कहने का मतलब है जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में कोई एंगल नहीं बनेगा, सिंपल सी बात है। तो कंटिन्यू करते हैं अपने दोबारा से एप्पल के बारे में। तो एप्पल के बारे में हम बात कर ही चुके हैं ऑलमोस्ट, इसके आपने नोट्स कंप्लीट कर लिए होंगे। तो इसको जो है जिस तरीके से लॉन्च किया हुआ था आपने पूरा देख लिया था, तो इतना इस क्वेश्चन के लिए बहुत है, ठीक है ना। और आप लोगों को बेहतर पता ही होगा कि वो उसका यूज़ क्या था। यूज़ की बात करेंगे तो communication experiment including relay of TV और प्रोग्रामिंग ऑफ है ना रेडियो नेटवर्किंग, ठीक है, प्रोग्राम्स, टीवी प्रोग्राम्स के लिए और रेडियो नेटवर्किंग के लिए, ठीक है ना। तो इन्हीं सब के लिए था इसका यूज़ बेसिकली। और एक और बात कि एप्पल ने ही जो है लेड किया था, यानी कि आधारशिला रखी थी foundation for the indigenous development of operation communication satellite which is grew into a very large constellation of satellite INSAT and INSAT and GSAT series. तो अभी इनसेट और जीसैट यानी कि जो इंडियन सैटेलाइट्स हैं और जियो जियो सैटेलाइट्स हैं, जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट्स हैं, यानी कि जो इनसेट है हमारी, आगे पढ़ेंगे हम इनके बारे में भी, इनसेट क्या होती है और जीसेट क्या होती है। तो कह रहे कि अगर, अगर क्या नाम बोलते हैं ये ना होता, एप्पल ना होता, तो इनसेट और जीसेट जो हम आज भारत, अभी आप देखेंगे कि मोस्टली अब भारत इनसेट या जीसेट पे ही जो है डील करता है, यानी कि इन्हीं सैटेलाइट्स को जो है भेजता है, ठीक है। और ये भी कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स हैं, तो ये भी आपका कौन से ऑर्बिट में भेजी जाती है, जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में भेजी जाती है इनसेट इंडियन सैटेलाइट्स। इनके लिए जो भी भारत आज कम्युनिकेशन के लिए जितने भी कॉन्स्टेलेशन यानी कि जितना भी पूरा झुंड भेजता है भारत सैटेलाइट्स का, उसके लिए आधारशिला रखने वाला एप्पल ही है। और एप्पल 1981 में 19 जून को भेजा गया था। कहां से? एरियन, एरियन वन रॉकेट से भेजा गया था। उसमें S L V three motor driven का यूज किया गया था। जो एस एल वी थ्री है वो भारत का अपना एक पर्टिकुलर एक अभी आपका आएगा एक, अब मतलब आपसे आपका जो मतलब कि जो पहला भारत का लॉन्च व्हीकल है वो भी आने वाला है, लेकिन उसकी जो मोटर्स हैं बेसिकली इसको लास्ट में ड्राइव करने के लिए डाली गई थी, ठीक है। इस एयर, इस एयरक्राफ्ट को ड्राइव कर, मतलब इसमें जो है इस सैटेलाइट को ड्राफ्ट करने के लिए, लास्ट में ड्रिवन करने के लिए इसमें जो यूज की गई थी वो S L V driven motors का यूज किया गया था। वो उतना इंपॉर्टेंट आपके दृष्टिकोण से है नहीं, उसको आप छोड़ सकते हैं, ठीक है ना। तो एप्पल के बारे में इतनी जानकारी आपको होनी चाहिए, किस ऑर्बिट में करता है, जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में करता था, ठीक है। अब आगे बढ़ जाते हैं। ये आप देख पाएंगे कि एप्पल के, ये जो एप्पल का वो फिगर है, और ये उसके अगले साल इंदिरा गांधी ने अगले साल मतलब कि उन्नीस सौ बयासी में, जब 19 जून उन्नीस सौ बयासी यानी कि जब एक साल हो चुका था, ठीक है, जो है इसको जब एक साल हो चुका था तो उस वक्त पर जो है भारत सरकार ने अपने इंडियन पोस्ट ऑफ़िस ने मतलब एप्पल उपग्रह देख सकते हैं यहाँ पर, एप्पल उपग्रह पर ये उपग्रह था, खुलेगा अभी ऐसा आराम से, ठीक है। इस पर आप यहाँ पर जो है पेलोड ले जा सकते थे आराम से, पेलोड ले जाने के लिए था, ठीक है ना। तो Ariane passenger payload full form exactly क्या है इसका देख लेते हैं। So Ariane passenger payload experiment था इसका फुल फॉर्म, ठीक है। तो बस इतना आपको एप्पल से याद करना ही चाहिए, जितना इतने इतने नोट्स आप बना लीजिए, ठीक है। और उसके बाद से अगला क्वेश्चन तो इसको देख लेते हैं। देखो सिंपल सी बात है, कह रहा है कि आर्यभट्ट उपग्रह कब लॉन्च किया गया, तो ये 19 अप्रैल 1975 को जो है आर्यभट्ट को लॉन्च किया गया था सोवियत संघ के द्वारा, यानी कि यूएसएसआर के द्वारा, ठीक है। यूएसएसआर के द्वारा कोस्मोस थ्री एम प्रक्षेपण वाहन यानी कि लॉन्च व्हीकल का नाम था कोस्मोस थ्री एम। इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा बार पूछा जाता है। 19 अप्रैल अपनी जन्मतिथि को है और जो है किया गया था, ठीक है। 1975 को इंपॉर्टेंट है, प्रक्षेपित किया गया है। और बस इतना आपको याद रख के चलना है, ठीक है ना। दूसरा कहेगा तो देखो भास्कर सेगा हो जाएगा, जिसकी लॉन्च डेट है 7 जून 1979। अब ये है क्या बेसिकली, ये भारत का उपग्रह सैटेलाइट है, ये स्पेस में था बेसिकली, ये संचार उपग्रह नहीं है अभी, ठीक है ना, नॉर्मल सैटेलाइट है। अभी देखिएगा, देखिए जो अभी हम 2000 तकरीबन 2015 के बाद से जितने भी इंपॉर्टेंट मिशन है 2021 तक, उनको जो है इनके बारे में डिटेल में देखने वाले हैं। तो जो अभी इसरो ने डिसाइड किया है, देखिएगा ट्रेंडिंग जो मिशन है वो तो आपको पता ही होगा इसरो के कौन कौन से हैं। एक तो मार्स ऑर्बिटल मिशन इसरो का ऑलवेज ट्रेंडिंग रहता है। एक ये एल वी एम थ्री, इसका नाम है केयर मिशन। एक ये है, एक एस्ट्रोसेट। एस्ट्रोसेट बहुत ज्यादा फेमस है। ये एस्ट्रोसेट बेसिकली क्या काम करेगा, ये भी एक न्यूज में है, ठीक है। अभी इसकी डेट नहीं बताई मैंने कि किस डेट से किस डेट तक का होगा, 15 से 21 तक सारे के बारे में पढ़ेंगे जरूर, लेकिन एस्ट्रोसेट बेसिकली ये शायद 2018-17 के आसपास लॉन्च किया गया था। इसको लॉन्च करने का मेन रीजन ये था, ये चरम में है, मतलब ये तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आपने अभी मार्स ऑर्बिटल पढ़ा और ये एस्ट्रोसेट पढ़ा, और आपका जैसे कि हायासिस था, ये भी इंपॉर्टेंट था अर्थ ऑब्जर्वेटरी के लिए। उसके अलावा भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट है। एस्ट्रोसेट बेसिकली बहुत सारी अदर अदर अंतरिक्ष के अंदर बहुत सारी बैंडविड्थ को रीड करने के लिए एक टेलीस्कोप था, ठीक है। जैसे अभी हब्बल टेलीस्कोप आपने नाम सुना होगा, उसी प्रकार से। तो ये है आपके लेटेस्ट मिशन, स्क्रीन पे आपको दिख रहे होंगे G S L V F ten earth observatory satellite तीसरी। तो भाई ये तीसरी अर्थ ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट है। इसरो ने जब स्टार्ट किया था, स्टार्टिंग से आज की डेट तक का किस किस तरीके से चला आ रहा है अर्थ को ऑब्जर्वेटरी करने के लिए, इसरो ने अलग अलग समय पर अर्थ के नजदीक वाली ऑर्बिट में, यानी कि लोअर अर्थ ऑर्बिट में, जो कि 180 से लगभग 2000 के आसपास किलोमीटर में होती है, उस वाले ऑर्बिट में बहुत सारे सैटेलाइट पृथ्वी में होने वाले चेंजेस और यहाँ के जलवायु में होने वाले परिवर्तनों को एक मतलब दीर्घ अवधि में होने वाले, शॉर्ट अवधि में होने वाले परिवर्तनों को नोट करने के लिए ऐसे इंस्ट्रूमेंट यानी कि ऐसे सैटेलाइट लगाए हैं जिनसे इसरो उनकी रीडिंग कर पाता है, ठीक है, कि क्या नाम बोलते हैं, जिससे मौसम की भी काफी भविष्यवाणी जो है कर पाता है, ठीक है, ये नजदीक वाले से, मतलब कि जिससे आपका जो लोअर अर्थ ऑर्बिट में रहते हैं उसी वजह से, ठीक है। बाकी नेविगेट करने के लिए, नेविगेट मतलब है कि जैसे आपने देखा होगा, नेविगेट करने के लिए मतलब होता है कि जैसे जीपीएस वगैरह इन सब के लिए जो है आपका मिडिल में लगाई जाती है, यानी कि मध्यम ऑर्बिट में लगाया जाता है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर जो मिशन आपको दिखा रहे हैं वो एक देखो, एक आपका जीएसएलवी से मिशन जा रहा है, यानी कि जियो सिंक्रोनस लॉन्च व्हीकल, एक लॉन्च व्हीकल है जो कि कहाँ डालेगा सैटेलाइट को, जियो सिंक्रोनस वाली उसमें ऑर्बिट में, यानी कि छत्तीस हजार किलोमीटर दूर पर चंद्रमा के दसवें हिस्से पर डाल देगा, ठीक है। उस मिशन को इस साल का, इस साल का ये जो मिशन था, ठीक है, ये अर्थ ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट का तीसरा मिशन था। देखो इस मिशन के बारे में, ये लेटेस्ट मिशन था, इसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं। देखो इस मिशन के बारे में क्या मिला, इस मिशन के बारे में basically GSLV ten launch took place on August 12 2021 को इसने लॉन्च हुआ था, ठीक है। अब जब भी लॉन्च हुआ बेसिकली ये शेड्यूल्ड था और I think ये यही ये फेल हो गया था। This mission couldn't be accomplished as intended, जिस तरीके से चाहते थे, जब इसको मतलब जिस सैटेलाइट को जिस तरीके से डालना चाह रहे थे, या फिर सैटेलाइट फेल हो गया या जो भी था, overall this mission was failure, ठीक है, ये मिशन फेल था, ठीक है। तो GSLV F ten, F ten slash इसको हम अर्थ ऑब्जर्वेटरी Settelite जीरो थ्री बोल रहे थे, और इसके लिए जो व्हीकल लॉन्च व्हीकल यूज किया था वो जीएसएलवी। इतना हैवी लॉन्च व्हीकल यूज करने की जरूरत क्या पड़ गई, चलो ठीक है, जीएसएलवी, ठीक है। तो बेसिकली जीएसएलवी जो क्यों लगाया गया था ये भी देख लेते हैं। ये था performance of first and second stage was normal, however cryogenic upper stage ignition did not happen due to technically anomaly. अब यहां पर जो क्रायोजेनिक अपर स्टेज इग्निशन लिखा है, तो जो जीएसएलवी है ये इस रॉकेट के अंदर आपको समझना होता है कि इस रॉकेट के अंदर फ्यूल जो होता है वो अलग-अलग स्टेजों में जलता है, ठीक है। तो पहली, पहली स्टेज में सॉलिड, सॉलिड फ्यूल होता है, यानी कि बेसिकली उसका एक पर्टिकुलर नाम होता है, मेरे इतना लंबा नाम है कि मेरे दिमाग से भी स्लिप हो गया वो नाम। सेकंड स्टेज में लिक्विड होती है, then उसके बाद क्रायोजेनिक होता है कि जहां पर फ्यूल को बहुत ही कम टेम्परेचर पर जलाया जाता है, ठीक है ना। तो ये क्रायोजेनिक वाला सिस्टम। तीसरा वाला प्रणोदन मतलब क्या होता है, फ्यूल को जला करके क्या करते हैं, जब फ्यूल पहली बार में जब, अ, जो है फ्यूल जलाया जाता है तो उसको एक पंप थ्रस्ट मिलता है वहां पर से, फिर दोबारा फ्यूल जलेगा, फिर थ्रस्ट मिलेगी। तो अलग-अलग जगहों पर थ्रस्ट देने के लिए अलग-अलग फ्यूल रखे होते हैं, ठीक है ना, अलग-अलग टाइप के, जहां पर जैसी फ्यूल की जरूरत होती है जितनी भी उस हिसाब से रखे जाते हैं। तो इस बात को समझना पड़ेगा आपको कि क्रायोजेनिक जो है थर्ड स्टेज होती है करके, तो फेल हो गया होगा, कोई दिक्कत नहीं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगस्त के महीने में एक फ्यूल वो एक मिशन हमारा फ्लॉप हो गया था, ठीक है। Then उसके बाद से पीएसएलवी सी इक्यावन, देखो ये पीएसएलवी का सी इक्यावन है जबकि वो जीएसएलवी एफ टेन है, ठीक है। ये सी पीएसएलवी है, ये लॉन्च व्हीकल अलग है, इसका मिशन, इसका नंबरिंग अलग होगी। C S P, P S L V यानी कि पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ठीक है। ये सन सिंक्रोनस ऑर्बिटल में डाला जाता है, मतलब बेसिकली इसको जो डाला जाता है वो, वो सन सिंक्रोनस ऑर्बिट होती है उसमें डाला जाता है, ठीक है ना। पोलर उसमें डाला जाता है बेसिकली इसको देखो, ये polar satellite launch vehicle Amazonia था। उसके बाद से आपका यहाँ पर आप देख पा रहे होगे कि P S L V C forty nine से P S L V C forty nine से इसको जरा ध्यान से पढ़ना। ये वाला जो लॉन्च व्हीकल है मतलब ये वाला जो मिशन है भारत का अर्थ ऑब्जर्वेटरी मिशन है, ठीक है? इसको किससे डाल मतलब इसको जो यूज़ किया गया था पीएसएलवी यानी कि पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल जिसको कि सी फोर्टी नाइन से यूज़ किया गया था, ये earth observatory satellite zero one है, यानी कि पहला वाला है जो 2020 में नवंबर के महीने में डाला गया था, पिछले साल, ठीक है ना? यही पहली हमारी अर्थ ऑब्जर्वेटरी मिसाइल है मतलब मिसाइल बोल रहा हूँ, मेरा मतलब है कि मिशन है भारत का, ठीक है ना? तो ये है C forty C forty nine earth observatory system, ठीक है? तो P S L V success successfully launched earth observatory satellite zero one and nine customer satellite from Sriharikota. तो भाई देखो ऐसा है कि भारत ने अपना तो डाला ही डाला, लेकिन साथ में अदर जो है वो भी डाले थे। उसके साथ नौ अन्य कस्टमर सैटेलाइट, यानी कि जो भी है किसी कस्टमर के डाल दिए, या फिर देखो ऐसा कस्टमर इन द सेंस का मतलब है अगर वो अर्थ ऑब्जर्वेट करने वाले हैं तो ऑब्वियस बात है किसी आ, हो सकता है कि कोई प्राइवेट फर्म के डाले हो या किसी अन्य कंट्री के डाले हो, that doesn't make any sense. हमारे लिए ज़्यादा से ज़्यादा उसकी काउंटिंग इंपॉर्टेंट हो सकती है कि कितने डाले थे करके, इससे ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट नहीं होगी किसने डाले थे, ठीक है, किसके लिए डाले थे ये इंपॉर्टेंट नहीं है। India's polar satellite launch vehicle in its fifty first flight PSLV C forty nine. देखो फ़्लाइट फिफ्टी पहली थी इसकी, मतलब अब आप कहोगे कि फ़्लाइट फिफ्टी वैसे हो सकती है। देखो भाई ना जो है इसके पहले जो है दो फ़्लाइट जो है खराब हो चुकी है हमारी, मतलब पीएसएलवी की इक्यावनवीं जो है मतलब जो है फ़्लाइट खराब हो चुकी है, मतलब इक्यावन फ़्लाइट में से दो फ्लाइटें खराब हुई है हमारी, बाकी हमारी उनपचास फ्लाइटें सक्सेसफुल रही हैं। तो ये फोर्टी नाइन जो है इसको नंबर इसलिए मिलेगा, ठीक है। Successfully launched E S one zero one along with the nine international customer, अंतर्राष्ट्रीय कस्टमरों की सैटेलाइट है from Satish Dhawan space centre, जिसको हम बोलते हैं एस एच ए आर, यानी कि सतीश नहीं, इसको हम बोलते हैं high altitude, Satish high altitude range, I think यही कुछ बोलते हैं, श्रीहरिकोटा या सतीश हाई अल्टीट्यूड रेंज बोलते हैं, ठीक है। सतीश धवन हाई अल्टीट्यूड रेंज ठीक हो जाएगा। Then Harikota on सात नवंबर 2020 को PSLV PSLV C forty nine is the second flight of PSLV in DL configuration, कोई दिक्कत नहीं है, with two solid strap on motors. देखो भैया मैंने पहले बताया था, ये जैसे मोटर्स मैंने उस समय भी बताया था जब आपको मैं जनरली बता रहा था किसके बारे में, ये सॉलिड स्ट्रैप मोटर्स है, सॉलिड फील्ड पे चलने वाली दो मोटर्स हैं बेसिकली। जैसे मैंने बताया था कि एस एल वी थ्री की में भी यूज हुई थी जब एरियन वन से हमारा एप्पल गया था, तब भी हमारा जो है मोटर्स यूज हुई थी, अभी भी जो है इसमें भी मोटर्स यूज होती हैं ड्रिवन करने के लिए, आगे फर्दर ड्रिवन करने के लिए, ठीक है। तो टू सॉलिड स्ट्रैप जो है हमारी क्या थी, मोटर्स थी, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो बेसिकली यहाँ पर इसको आपको बस थोड़ा बहुत ही देखना पड़ेगा, इसके बाद कुछ नहीं है। जो है देखो P S L V C forty nine lifted off जो भी था, पंद्रह मिनट के बाद तो ये अपना was successfully injected into the orbit, कोई दिक्कत नहीं है।
बस इतना ही आपको जो है याद कर लेना है। नाइन सब सब सबसेक्वेंटली यानी कि परिणाम स्वरूप nine commercial satellite were injected into their intended orbit after separation जब अलग हुई और उसके जैसे ये पंद्रह मिनट पहले मतलब अपनी ऑर्बिट में पहुँचा, इसने उसको भी छोड़ा और बाकी सबको अपनी अपनी कक्षाओं में छोड़ दिया जहाँ जहाँ उनको छोड़ना था, ठीक है? तो बस सिंपल सी बात है, इसके बारे में इतना ही आपको पढ़ना था, ठीक है? जो भी कस्टमर है भाई वो हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इतना देख लो कि यार ये कुछ फ़ोटोज़ है, जैसे कि आपको दिख रही होंगी, ये फ़ोटोज़ आपको देख लेनी है बस दैट्स इट. तो जैसे अभी मतलब आपने देखा ना फोर्टी नाइन्थ में हमारा अर्थ ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट छोड़ा गया था, अब उसी के पचासवें मिशन से, यानी कि भारत ने पचासवें मिशन में जो है सीएमएस यानी कि कम्युनिकेशन सैटेलाइट जो है कम्युनिकेशन सैटेलाइट सीएमएस छोड़ दी थी, ठीक है? कम्युनिकेशन के लिए सैटेलाइट छोड़ी थी पीएसएलवी पचास से, यानी कि पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल फिफ्टी से, ठीक है? इंडियाज कम्युनिकेशन सैटेलाइट, जैसे यहाँ पर सिंपली लिखा भी हुआ है कि communication satellite C M S one was successfully launch, ये सत्रह दिसंबर को लॉन्च की गई है। तो ये अब 2021 की जो लॉन्च की जाएगी वो सी इक्यावन से की जाएगी। P S L V C इक्यावन पहली थी और वो बाईस फरवरी को की गई थी, आई थिंक अट्ठाईस फरवरी को, ठीक है? अट्ठाईस फरवरी 2021 को की गई थी सी इक्यावन अमेजोनिया वाली, मतलब अमेजोनिया उसमें सैटेलाइट ब्राजील की लॉन्च हुई थी, उसके अलावा भी अदर फर्दर भी लॉन्च हुई थी, ठीक है? अमेरिका की भी आई थिंक कुछ सैटेलाइट लॉन्च की थी उन्होंने, और ये है कि भारत ने अपनी सैटेलाइट भी लॉन्च की थी। तो कुल मिलाकर के ओवरऑल ये है कि सी इक्यावन को जो नाम दिया गया है वो अमेजोनिया के लिए दिया गया है, ठीक है? अमेजोनिया सी इक्यावन, P S L V C इक्यावन जो फ्लाइट थी, जनवरी की पहली जो फ्लाइट थी, वो मिशन था हमारा, वो P S L V C इक्यावन मिशन था, वो अमेजोनिया का था, ठीक है? वो फेल हो गया, वो मतलब सक्सेसफुल था। उसके बाद हमने जी एस एल वी की मिशन करा, हमने जी एस एल वी को भेजा था, इस साल ज्यादा तो मिशन हुए नहीं है, ठीक है? वैसे भी कोविड का चक्कर था उस वजह से भी, और दूसरा फिर है ना जो हमारे पेंडिंग मिशन थे उस पर काम चल रहा है, गगनयान पर हमारा बेसिकली काम चल रहा है, तो हमारे और मिशनों पर काम रहा ही नहीं हमारा, तो इस साल जो है ज्यादा बड़े मिशन हुए नहीं, तो दो मिशन हुए। तो दूसरा mission G S L V F ten था, वो फेल हो गया बुरी तरीके से, ठीक है? क्योंकि उसका अब आपसे पूछ सकता है कि कौन सा वाला पार्ट फेल हुआ उसका, तो क्रायोजेनिक वाला जो है उसका इंजन तीसरा क्रायोजेनिक वाले में जब उसका इंजन जो है टेक ऑफ नहीं कर पाया, लिफ्ट ऑफ नहीं कर पाया, उसमें जो है टेक्निकली फॉल्ट आ गया था, तो इस वजह से वो जहाँ जाना चाह रहा था वो इंटेंटेड कक्षा तक नहीं पहुँच पाया, ठीक है? तो अब ये वाला तो जो है पास हो गया था, ठीक है? अब देखो यहाँ पर एक चीज और बता दूँ मैं, after injection solar panel C M S one were automatically deployed ISRO's master control and ISRO's master control facility at Hassan. तो हासन में आपको पता होगा कि इसरो का जितना भी सैटेलाइट वगैरह है सबका कंट्रोल इसी में होता है, ठीक है? मतलब यही कंट्रोल करते हैं कि जो भी डेटा लेना होता है प्लस सैटेलाइट की मूवमेंट और सैटेलाइट को जिस तरीके से मूवमेंट करानी है, है ना, और कम्युनिकेशन रखना है जो सैटेलाइट का हासन में ही होता है। ये आप बाकी लूसेंट से फर्दर जो है डिटेल पढ़ सकते हैं, ठीक है ना? तो उसके बारे में और फर्दर पढ़ सकते हैं। पी एस एल वी सी पचास, सी पचास is the fifty two flight of, दो मैंने पहले कहा था खराब हो गई तो भैया हो ही गई, और ऑब्वियसली बात है पी एस एल वी सी इक्यावन की बात करोगे तो वो तिरपनवीं फ्लाइट रही होगी, ठीक है? दो फ्लाइट खराब हुई थी हमारी, मैं पहले बता दूँ, ठीक है, ठीक हो जाएगा। पी एस एल वी सी पचास is the Second 52 flight of the and बाईसवीं flight of PSLV in XL configuration configuration with six strap on motor. तो भैया देखो ऐसा है कि यार ये तो फिर कॉन्फ़िगरेशन मतलब होता है कि आ, जो सैटेलाइट छोड़ी जा रही है या फिर बेसिकली वो किस स्ट्रैप पर है, किस आ, मतलब मोटर्स के ऊपर जो स्ट्रैप लगी हुई है वो उनके आधार पर जो है इनकी कॉन्फ़िगरेशन डिसाइड होती है सैटेलाइट्स की। तो उसके ऊपर आप ज़्यादा मत जाइए, ठीक है ना, कि कितने स्ट्रैप वाली मोटर भेज रहे हैं, है ना, सैटेलाइट की, या फिर कितने मैं दो स्ट्रैप की है, चार स्ट्रैप के, छः स्ट्रैप के, उसके ऊपर मत जाइए। कितने कॉन्फ़िगरेशन की मोटर है उस पर मत जाइए, that's it, let it be, उसको छोड़ दीजिए, ठीक है। अब आगे आ जाइए, ठीक है, इसके बारे में छोड़ दीजिए। बाकी अगर बात करिएगा तो ये देख लीजिए आपका, ठीक है, कुछ फोटोज है इसके बारे में देख सकते हैं आप पी एस सी इसके बारे में, ठीक है।